हेलो फ्रेंट्स मैं कलतना आप सभी का स्वागत करती हूं सान्या गार्डनी चैनल में फ्रेंट्स जैसा कि आप देख रहे हैं यह है रोज केयर फर्टिलैजर और रोज केयर फर्टिलैजर सभी अगरिकर्चर शॉप पर आपको असानी से मिल सकती है लेकिन अगर आपको यह मिल रही है तो आप इसको घर पे भी असानी से बना सकते हैं तो फ्रेंट्स में सिर्फ चार चीजों का यूज करके आपको बताऊंगी कि किस तरह से हम रोज केयर फर्टिलैजर को घर पे बना सकते हैं यह बहुत ही अच्छा फर्टिलैजर है मैं इसे तीन से चार साल से इस fertilizer को हम बना सकते हैं तो friends सबसे पहले मैं इसमें compost लूँगी आप कोई भी compost ले सकते हैं मैं दो चमच के लगवग vermicompose ले रही हूँ अगर आप चाहें तो cowden compost भी ले सकते हैं एक चमच हम इसमें add करेंगे नीम खली नीम खली में nitrogen की मातरा बहुत अच्छी होती है जो कि slow release होती है और हमारे plants की जो flowering होती है उसको बहुत ही ज़्यादा बड़ा करती है और बहुत ज़्यादा मातरा में करती है friends next हम लेंगे bone mill तो एक चमच में हम इसमें bone mill में लेंगे तो bone mill जो होता है इसमें phosphorus की मातरा बहुत अच्छी होती है और ये हमारे plants की जो growth होती है उसको बहुत ही अच्छा करता है friends ये तो तीन चीज़े हो गए इसके अलावा हम इसमें mix करेंगे एक चमच fungicide आप कोई भी fungicide use कर सकते है friends बस इन चार चीजों का use करके हम rose food fertilizer बना सकते अगर आपको rose food fertilizer ऐसे market में available नहीं है तो बस आप इन चार चीजों को add कर लीची और जो rose food fertilizer होता है वो बहुत ही असानी से आप घर में ही इसको बना सकते है friends बस अब हमें कुछ नहीं करना है बस इन सभी चार चीजों को हम अच्छे से mix कर देंगे अच्छे से mix करेंगे जिससे कि जो सभी की मात्रा है वो बहुत अच्छे से mix हो जाए friends अगर आप cowden compose लेते हैं तो आप एक बात जरूर ध्यान दीजेगा कि जो वो compose है वो अच्छे से decomposed हुआ हो पिल्कुल अब ताजा जो गाय का गोगोर होता है वो यूस नहीं करेंगे तो अच्छे से decomposed वी compose को लेंगे तो जो हमारा fertilizer ये तयार होगा ये वह अच्छे से तयार होगा तो friends अब ये fertilizer अच्छे से तयार हो गया अब हम इसे अपने रोज के plants पर apply कर सकते हैं तो friends इसे apply करने का जो तरीका है उस पर मेरे एक पूरा वीडियो है अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा तो मैं description box में उसका link देदूँगी आप वहाँ से उसका जो वीडियो है वो देख सकते हैं तो friends मेरा आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे comment box में comment करिएगा अब हम मिलेंगे एक नए topic के साथ तब तक के लिए happy gardening